पिनेट और समस्त अधिकारी आप सब को एक आम आदमी का नमस्कार आज मैं आपसे करोडों जनता की तरफ से कुछ रिक्वेस्ट करने जा रहा हूँ सिस्टम ने लोगों को कैच करने के सारे फंडे लगा लिए कुछ भी गड़बड करो पकड़ लेता है सिस्टम पबलिक को कैच करने के पूरी तरीके बना रहा है और वो सफल भी होता जा रहा है और पबलिक के रूप में मैं आपके साथ लेकिन मैच में दोनों पक्षों को बेटिंग करने का मौका में लिए हम चाहते हैं आप थोड़ी सी पावार आम जनता को भी दो ताकि आम जनता भी सिस्टम को कैच करें रोड में गड़े हो तो हम रोड निर्मान अधिकारियों को फाइन लगा सकें कई हमने कोई application आवेदन कुछ दिया उसको handle करने में दे रही हो तो उस department को फाइन लग सकें अप राधियों को पकड़ने में दे रही हो तो पुलीस पे फाइन लग सकें और मोदी जी एक भी किस्सा नीरो मोदी और मेहुल चोक से या तेलगी जैसा हो जाया है तो मोदी तेलगी इनको तो जम के फाइन लगे लेकिन जितने लोग उस system में involved है अब उन सब को भी जम के फाइन लगे क्योंकि केक जब कटता है तो वो सब में बढ़ता है तो एक-दो अधिकारियों को पकड़ने से कुछ नहीं होगा पूरे के पूरे सिस्टम पे कारवाई होने चाहिए मैं आम जनता की तरफ से आप से कुछ रिक्वेस्ट करने जा रहा हूँ और विलिव मी यह एकदम पॉजिटिव रिक्वेस्ट है बिल्कुल भी आप इसको नेगटल मत लिजे पूरे सिस्टम कहीं भी इसको नेगटल मत ले चाहे सिस्टम जीते चाहे जनता जीते इस मैंक्च में स्मय सीमा क्या है को सर्टिफिकेट लेने देने की मैंक्जिमस हमय सीमा क्या है इक बार आप सारे डिपांट में समय सीमा करवा दीजिए ताकि जंता पूछ सकेगे यह pakाम अप तक क्यों नहुंड हम उस इमैल डेजिए हम उस इमिल आइडि में टेश रहने वाला आदमी भी फोन लगा के लंबी देर तक बात करके भी अपना किस्सा सुना सके भले वो आर्थिक रूप से कमजोर हो या मजबूर नहीं तो आप वो नायक पिक्चर में अनिल कपूर का जो हेलो सीन चलता था उस सीन को आप देख लिजी कि कोई एक हाट लाइन पर आप फोन लगा सके जो कुछ भी नहीं जानता जो एड्रेस लिख के कुरियर कैसे करूँ डॉक्किमेंट कैसे करूँ उससे घबराता है उसके लिए हर शहर में पब्लिक प्लेस पे एक बक्सा लगबा दीजिए जिसमें वो आके डाल सके हैं फिर मैं आपको नायक क्या निल प्रेट करता है और लोग उस बक्से को भर देते हैं आप हुमें पावर है आप यह कर सकते हैं यदि हो सके तो एक छोटी सी लिबर्टी दे दीजिए कि हम बिना अपना नाम पता और फोन नमबर डाले भी शिकायत कर सके हैं चूंकि वो डालने के बाद यह लोग बहुत तक उनका आवेदन पहले हंडालोगा और बाकी का आवेदन बाद में हंडालोगा लेकिन आप हमको इतनी सी पावर दे दीजिए कि पूरे भारत के 100 करोड से जादा लोगों को यह पता हो कि उनके साथ कुछ गलत होने पे एक्जेक्ली किस जगा सुनवाई होगी और किस जगा फोस कारवाई होगी आप वहाँ पर कुछ इमानदार लोगों को बिठा दीजे जिनकी रग रग में नस नस में इमानदारी भरी हो और फिर देखिये मोदी जी इस मैच में क्या मजाता है एक मैच खेलते हैं दो-तीन साल का जिसमें जनता अपनी बॉलिंग करेगी और वास किजिए भारत जीच जाएगा और वर्ल्ड लीडर बन जाएगा मैं आपका दोस्त लेखक मॉटिवेशनल स्पीकर बिजनस कोच डॉक्टर उज्वल पाटनी भारत की करोलो जनता की ओर से ये छोटी सी अपील लेके एक बार आप हमको भी एमपावर करती है